अब देखिए राजस्थान के किसान आंदोलन, तो जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पीछे कई कारण थे, इस वजह से वो क्रांति हुई। तो यहाँ पर राजस्थान में जो किसान आंदोलन होते हैं उसके पीछे भी कई वजह रही। अब हमें हालाँकि पिछले वीडियो से ही पता लग चुका था कि जो ब्रिटिश सरकार है उसने इस तरीके की नीति बनाई थी कि यहाँ के जो राजा थे उनको ये लगने लगा था कि अंग्रेज जो है वो हमारी हेल्प कर रहे हैं, हमारा, हमारी जो सुरक्षा कर रहे हैं, तो उसका दायित्व उन्होंने अंग्रेजों पर डाल दिया था। तो जैसे आम जनता जो थी उसका सीधा संपर्क जो है वो पहले हुआ करता था राजाओं के साथ, जो भी अपने दुख दर्द होते थे राजा को सीधे जाकर वो बोलते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं था। अंग्रेजों की नीति ने क्या किया कि राज्यों पर एक तरीके का जो है बाउंडेशन लगा दिया कि आप लोग जो हैं वो हमारे अकॉर्डिंग ही सारे काम करोगे, हम तुम्हें सुरक्षा प्रदान इस तरीके से कर देंगे, लेकिन आपको बदले में क्या एक लगान टैक्स के रूप में ये देना होगा। ठीक है, तो अब राजाओं को क्या हुआ, राजा जो है वो बिल्कुल ढीले पड़ गए, आराम भोग विलास जो है उसमें लग गए और उनका काम क्या था कि बराबर जो है अंग्रेजों को उनकी जो भी लगान है वो पहुंचाते रहें और अंग्रेज जो है वो उनकी सुरक्षा प्रदान करते रहें। अब ये कर जो है, लगान जो है वो कैसे पहुँचाया जाता था? क्या होता था कि अंग्रे-, राजा और किसान या आम जनता के बीच में जमींदार बैठा दिया कि जमींदार जो है वह किसानों से इस तरीके से कर लगान जो है वो वसूल के राजा को दे और राजा जो है वो अंग्रेजी जो प्रशासन था, अंग्रेज जो थे उनको पहुँचा देता था। ठीक है, तो ये बिल्कुल आराम से इस चीज को समझिए कि आंदोलन के पीछे क्या कारण रहा था। तो अब जमींदार क्या करता था कि भाई उसे तो ऊपर से ऑर्डर आया है कि इतना लगान जो है इस एरिए से, इस गाँव से मिलना है और चाहे उस वर्ष वहाँ पर फसल हुई है नहीं हुई है, इससे उसे कोई लेना देना नहीं था। तो किसानों की दशा जो है वह दिन प्रतिदिन खराब होती चली गई, क्योंकि पहले ही वो पूरी तरीके से कृषि पर निर्भर है। एक किसान का क्या होता है कि पूरे तरीके से वह खेती पर ही निर्भर होता है, उसका पूरा परिवार उसी से पलता है। लेकिन अब प्रकृति की बात है कि उस वक्त बारिश नहीं हुई, वर्षा नहीं हुई, तो अब इसमें उसका कोई दोष नहीं है। वो कैसे अपने बच्चों का पेट पालेगा और कैसे जो है इतना एक्स्ट्रा मनी इकट्ठा करके और फिर देगा। तो किसान जो है उस पर दबाव डाला जाने लगा जमींदारों द्वारा। यहाँ पर किसान की जो इतनी बुरी स्थिति थी तो उसका पता ही नहीं था राजा को। ठीक है, राजा तक तो बात पहुँचती ही नहीं थी। तो अब क्या हुआ कि कई साल बीत गए, ऐसा जो किसान है वह बहुत परेशानी में आ गया। अब उसके भूखे मरने की स्थिति आ गई।
तो अब किसान जो है वह राजा से मिलना चाहता है, राजा से जाकर अपने दुख दर्द बताना चाहता है कि देखिए हमारी जो खेती है वह उजड़ी हुई है, हमारे अभी फसल भी नहीं हुई है और जितनी होती है तो उसका पूरा जो धन है वह जमींदार हमसे जबर, जबरन ले लेता है, ठीक है। तो किसान को वहाँ तक पहुँचने ही नहीं दिया जाता था। तो इसका अब रिजल्ट क्या निकलेगा? आंदोलन होगा। तो इसी वजह से राजस्थान में किसान आंदोलन हुए और जितने भी यहाँ पर आंदोलन होते हैं किसान आंदोलन, उनकी एक ही वजह है, सर्वाधिक ज्यादा से ज्यादा लिया जाने वाला कर लगान, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है बिजोलिया किसान आंदोलन। ये जो आंदोलन है देखिए बिजोलिया का, तो ये राजस्थान का ही नहीं बल्कि ये भारत का सबसे लंबे समय तक चलने वाला आंदोलन रहा है। लगभग 44 सालों तक चलने वाला आंदोलन रहा है बिजोलिया किसान आंदोलन, ठीक है। राजस्थान के संदर्भ में भी यही है और भारत के संदर्भ में भी यही है। अठारह सौ सत्तानवे से ये प्रारंभ होता है और 1941 ईस्वी तक चलता है। इसका मतलब क्या है कि अठारह सौ सत्तानवे से पहले यहाँ पर स्थिति सही थी और जो किसान हैं उनको कोई भी परेशानी नहीं हो रही थी। यहाँ परेशानी का कारण जो है वह अठारह सौ सत्तानवे के बाद ही प्रारंभ हुआ। तो बिजोलिया जो है वह मेवाड़ में प्रथम श्रेणी का ठिकाना था। वर्तमान में जो राजसमंद है, चित्तौड़गढ़ है, उदयपुर है, बिजोलिया है, ये सभी जो है वो मेवाड़ में आते थे। तो मेवाड़ में प्रथम श्रेणी का ठिकाना था बिजोलिया, ठीक है। जिला जो है भीलवाड़ा, ये भीलवाड़ा जिले में है, इसमें कई गांव आते थे। भौगोलिक नाम है ऊपरमाल क्षेत्र, ठीक है। पूछा जा सकता है कि बिजोलिया जो है किस जिले में आता था? भीलवाड़ा में, और इसका भौगोलिक नाम है ऊपरमाल क्षेत्र, क्योंकि इसकी जो बनावट थी, भौगोलिक बनावट इस प्रकार की थी कि यहाँ के किसान आंदोलन के समय बड़ी सुगमता से यहाँ पर एक दूसरे के जो पड़ोसी क्षेत्र थे वहां पर पलायन कर जाते थे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अधिकतर धाकड़ जाति के किसान जो थे यहाँ पर रह रहे थे। जिन्होंने आंदोलन किया था वो कौन थे? धाकड़ जाति के किसान थे। संस्थापक बिजोलिया किसान आंदोलन के कौन है? अशोक परमार है, याद रखिएगा। यहाँ पर आंदोलन का कारण क्या था? चौरासी प्रकार के कर किसानों पर लगाया जाना। अब किसानों पर चौरासी प्रकार के यदि कर लगाए जाएंगे तो आंदोलन तो होगा ही। अब यहाँ पर आंदोलन जो है अठारह सौ सत्तानवे से पहले नहीं हुआ। यहाँ का जो जागीरदार था, ठाकुर जो था, वो था इससे पहले गोविंद राज, ठीक है। जैसे ही गोविंद राज की मृत्यु हो जाती है तो बिजोलिया ठिकाने के जो जमींदार हैं और किसान हैं।
इनके संबंध में कोई भी कटुता इससे पहले नहीं थी, लेकिन गोविंद राज की मृत्यु होते ही ये कटुता आ जाती है, क्योंकि यहाँ का जो नया जागीरदार बनता है अठारह में बिजोलिया का ठाकुर कृष्ण सिंह, ये कृष्ण सिंह जब बनता है तो ये क्या करता है, बहुत अधिक लाग बाग लगान कर जो है वह किसानों पर लगा देता है, ठीक है, यहीं से समस्या स्टार्ट हो जाती है। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं कि कितने चरणों में यह आंदोलन चला था। तो 44 वर्षों तक चला था, सर्वाधिक लंबे समय तक चलने वाला ये आंदोलन रहा राजस्थान का, अब तो ये भारत का भी रहा, ठीक है। आंदोलन जो है तीन चरणों में हुआ। प्रथम चरण देखिए अठारह से 1915 ईस्वी तक चला। यहाँ पर नेतृत्व किसने किया? स्थानीय लोगों ने, क्योंकि अभी यहाँ पर कोई नेता जो है नहीं बना था, लोगों को अभी जो आस पड़ोस के जो भी राज्य थे उनको नहीं पता था। यहाँ राज्य का मतलब क्या है कि यहाँ पर मैं राजस्थान के अंदर की ही बात कर रही हूँ कि जो आस पड़ोस के जो वर्तमान में जो जिले बोले जाते हैं उनको ये चीजें नहीं पता थी, ठीक है। तो नेतृत्व यहाँ स्थानीय लोगों ने ही किया था। द्वितीय चरण जो होता है 1915 से 1923 ईस्वी तक का चलता है। यहाँ पर नेतृत्व करते हैं। अब बात जो है वो बाहर तक पहुँचने लगी थी, धीरे धीरे करके बिजोलिया से बाहर आने लगी थी बात, तो राष्ट्रीय स्तर के योग्य और अनुभवी व्यक्तियों द्वारा ये आंदोलन किया गया। तीसरा चरण जब आया 1923 से 1941, तो नेतृत्वकर्ता जो है वो बदलते गए, आंदोलन समाप्त नहीं हुआ, लेकिन फिर भी ये चलता रहा। लास्ट में ये 1941 में जाकर समाप्त हुआ और यह सफल भी रहा, यानी किसानों को उनका जो हक है वह मिला, ठीक है। तो अब हम इन तीन चरणों को पढ़ेंगे, कई नाम भी आएँगे, उनको आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहला चरण आता है, कहानी जो है यहाँ से स्टार्ट होती है कि गिरधारीपुरा गाँव में, कौन सा गाँव है ये? गिरधारीपुरा गाँव। यहाँ पर किसान गंगाराम धाकड़ के घर पर मृत्यु भोज पर एकत्रित हुए। सभी किसान जो है यहाँ पर एकत्रित हुए। साधु सीताराम के कहने पर दो किसान नानजी पटेल और ठाकरी पटेल को कृष्ण सिंह की शिकायत करने मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह के पास भेजा। महाराणा फतेह सिंह ने कोई कार्रवाई नहीं की, अपना एक अधिकारी हामिद हुसैन को वहाँ पर जाँच पड़ताल के लिए भेजा। क्या कहानी है कि देखिए गिरधारीपुर जो गाँव है, यहाँ के किसान जो है कृष्ण सिंह से बहुत परेशान थे। ये कृष्ण सिंह जो ठाकुर था, जो जमींदार था, वो किसानों पर अत्यधिक कर जो है वो लगाए जा रहा था, ठीक है। चौरासी प्रकार के कर जो है इसने लगा दिए थे। तो अब सभी जो किसान जो हैं वो एकत्रित हो जाते हैं कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है और राजा तक हमारी बात क्यों नहीं पहुँच रही है और अब हम देने में असमर्थ हैं, हमारे तो बाल बच्चे जो हैं वो भूखे मर रहे हैं, ठीक है। तो आज नहीं तो कल मर जाएँगे भूख से, तो इसका तो कोई इलाज सोचना ही चाहिए। तो क्या किया कि सभी लोग जो है गंगाराम धाकड़ के घर मृत्यु भोज पर इकट्ठा होते हैं।
तो साधु सीताराम जो है यहाँ पर सबसे पहले क्या कहते हैं दो किसानों को, नानजी पटेल और ठाकरी पटेल को, कि जाओ मेवाड़ के महाराणा जो फतेह सिंह है इस वक्त, ठीक है, याद रखना है इस वक्त कौन है, फतेह सिंह है महाराणा, तो उनके पास जाओ कृष्ण सिंह की शिकायत लेकर कि देखिए आपको तो ये चीजें पता ही नहीं है कि कृष्ण सिंह ने हमारे ऊपर कितने कर लगा रखे हैं। तो यहाँ पर महाराणा फतेह सिंह क्या करते हैं, कोई इतनी बड़ी कार्रवाई तो नहीं करते हैं, लेकिन अपना एक अधिकारी हामिद हुसैन, ठीक है, याद रखना है हामिद हुसैन, इसको भेजते हैं कि वहाँ पर जाकर देखकर आए, वहाँ का हालचाल पता करके आए। लेकिन ये इतनी ज्यादा कार्य जो है, कार्रवाई जो है वो वहाँ नहीं करता है और खाना पूर्ति करके चला जाता है। यहाँ पर जो जागीरदार है कृष्ण सिंह, इसको पता चलता है कि किसान जो है उसकी शिकायत देके महाराणा के पास गए थे, तो अब इसको आ जाता है गुस्सा। तो उसने क्या किया कि नानजी पटेल और ठाकरी पटेल, इन दोनों को ही बाहर निकाल दिया गाँव से, इनको आने ही नहीं दिया, ठीक है। तो इसे जब इतना गुस्सा आ रहा था, तो कर जो पहले से ही इतने सर्वाधिक थे, इसने क्या किया, 1903 ईस्वी में कृष्ण सिंह ने किसानों पर एक और नया कर लगा दिया। तो पहले से ही किसान जो है इतना दबे हुए थे, अब उनके ऊपर एक नया कर और लग जाएगा तो किसानों की स्थिति और ज्यादा दयनीय हो जाएगी। तो पांच रुपए या तेरह रुपए का एक नया कर चंवरी कर लगा दिया गया। हर व्यक्ति को अपनी लड़की के विवाह के अवसर पर तेरह रुपए ठिकाने में जमा करवाने होंगे। यदि वह लड़की का विवाह करता है तो उसे तेरह रुपए या पांच रुपए, दोनों ही याद रखना है, इनको ठिकाने में जमा करवाने होंगे। तो किसानों ने क्या किया, लड़की के विवाह पर ही लोग रोक लगा दी। अब वो कहाँ से दे इतना रुपए। तो देखिए इन्होंने दो वर्षों तक अपनी कन्याओं का विवाह ही नहीं किया, ठीक है। तो क्या किया, और ऊपर से इन्होंने खेती करने से भी इनकार कर दिया। तो इससे जो राव था कृष्ण सिंह, वो परेशान हो गया कि किसान खेती ही नहीं करेंगे तो उन्हें लगान जो है वह कैसे मिल सकेगा। तो अब इसने कुछ करों पर, सभी करों पर तो नहीं, कुछ करों पर रियायतें कर दी। तो किसानों की स्थिति अभी भी खराब ही थी। 1906 ईस्वी में क्या हुआ, अब जो कृष्ण सिंह था उसकी मृत्यु के बाद कृष्ण सिंह का कोई बेटा नहीं था, पुत्र नहीं था। तो उसके बाद उसका एक नया संबंधी जो है ठाकुर पृथ्वी सिंह, ये एक निकट का संबंधी था कृष्ण सिंह का। तो 1906 में ये नया जागीरदार बनता है बिजोलिया का। ये भी कुछ सही नहीं था, कृष्ण सिंह की तरह ही था। जैसे ही यह जागीरदार बनता है ये भी एक नया कर लगा देता है, तलवार बंधाई कर। तो अब किसानों की स्थिति जैसी पहले थी वैसी ही हो जाती है। तो किसान ये तलवार बंधाई कर क्या था कि जो भी जागीरदार नया बनेगा, जो भी उत्तराधिकारी नया बनेगा, तो उसके लिए कर जो है वह ठिकाने में जमा कराना होगा। तो अब किसान जो हैं, चाहे वह अपनी लड़की का विवाह हो, चाहे नया जागीरदार बने, दोनों ही तरफ उसी की हानि थी। अब क्या होता है कि पता लगता है तो यहाँ पर लोगों को पता लगता है किसानों की स्थिति इतनी ज़्यादा दयनीय हो रही है। तो अब इस आंदोलन का नेतृत्व 1906 में साधु सीताराम, फतेहकरण और ब्रह्मदेव करते हैं। अब इनका नाम याद रखना है, कब जुड़ते हैं यह आंदोलन से? 1906 ईस्वी में साधु सीताराम, फतेहकरण और ब्रह्मदेव। तो अब देखिए ये करते हैं विरोध, तो इन तीनों को ही जेल में डाल दिया जाता है, जिससे कि जो भी किसान किसानों को भड़काया जा रहा है वो चीज जो है वो बंद हो जाए और जैसे यहाँ पर चल रहा है उसी तरीके से चलता रहे। साधु सीताराम द्वारा ऊपर माल डंका नामक समाचार पत्र निकाला जाता है, जिससे कि सभी को पता लग सके कि बिजोलिया में क्या हालात हैं, किस तरीके से किसानों से जबरन जो है कर वसूला जा रहा है। यहाँ पर जो 1906 ईस्वी में पृथ्वी सिंह जो है नया जागीरदार बना था, 1914 में इसकी हो जाती है मृत्यु। और इसका जो बेटा था वो था छोटा, ठीक है, इसका पुत्र था केसरी सिंह, वो अल्पवयस्क था, तो इसीलिए इसकी जो जागीरी थी वो कोर्ट ऑफ वार्ड्स यानी महाराणा के नियंत्रण में चली जाती है, ठीक है। लेकिन फिर भी किसानों को तो अभी भी कोई खास फायदा नहीं हुआ, उनकी तो स्थिति जैसी थी वैसी ही बनी रही। तो इन हालातों में पहला चरण तो हो जाता है पूरा, यहाँ पर स्थिति वही थी पहले की ही तरह। दूसरा चरण जो है 1916 में विजय सिंह पथिक जो है अब आंदोलन की कमान हाथ में लेते हैं, ये आंदोलन से जुड़ते हैं, ठीक है। और विजय सिंह पथिक जो हैं इन्हें ही बिजोलिया किसान आंदोलन के नेतृत्वकर्ता माना जाता है, इनका अहम रोल रहा है। इनका वास्तविक नाम था भूप सिंह। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम क्या था, भूप सिंह। और साधु सीताराम के कहने पर ही ये इस आंदोलन में जुड़ते हैं। 1917 में ऊपर माल किसान पंच बोर्ड की स्थापना की जाती है विजय सिंह पथिक द्वारा। इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखनी है। 1917 ईस्वी में ऊपर माल किसान पंच बोर्ड की स्थापना की जाती है विजय सिंह पथिक द्वारा और इसका अध्यक्ष बनाया जाता है मन्ना पटेल को। विजय सिंह पथिक जो है ऊपर माल क्षेत्र में लोकप्रिय हो गए, वहाँ पर इनको बहुत अधिक जाना जाने लगा। वहाँ के निवासी इन्हें महात्मा जी कहकर संबोधित करते हैं, ठीक है। अब ये पूछा जा सकता है कि विजय सिंह पथिक को ऊपर माल क्षेत्र में लोकप्रिय होने के कारण वहाँ के निवासी उन्हें क्या बुलाने लगे थे, तो वे उन्हें महात्मा जी के नाम से बुलाने लगे थे। पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को राष्ट्रीय स्तर पर लाने व सहयोग दिलवाने के उद्देश्य से प्रताप नामक समाचार पत्र के संपादक गणेश शंकर विद्यार्थी से संपर्क किया। तो उस समय एक समाचार पत्र निकलता था प्रताप, ठीक है। तो प्रताप समाचार पत्र जिसके संपादक थे उन्हीं के दोस्त गणेश शंकर विद्यार्थी। तो इस समाचार पत्र के द्वारा इन्होंने बिजोलिया के किसान पर जो किए गए अत्याचार हैं उनका विवरण जो है वह प्रस्तुत किया और जो भी यहाँ पर कार्रवाई हो रही थी उसे पूरी तरीके से खोलने की कोशिश की। तो इस प्रचार के फलस्वरूप देशवासियों का बिजोलिया किसान आंदोलन की ओर ध्यान आकर्षित हुआ कि देखिए भीलवाड़ा में जो बिजोलिया है वहाँ पर किसानों की स्थिति इतनी अधिक दयनीय हो गई। तो आसपास जो भी किसान थे उनके यहाँ पर भी जो भी स्थिति चल रही थी तो सब एक दूसरे के साथ जो है वह जुड़ने को तैयार हो गए। तो यहाँ पर अहम रोल निभाया है प्रताप समाचार पत्र, और यह समाचार पत्र जो है वो कानपुर से निकलता था। इसके संपादक कौन है? गणेश शंकर विद्यार्थी। किसके कहने पर उन्होंने ये कार्य किया? तो विजय सिंह पथिक के कहने पर किया। प्रताप समाचार पत्र कानपुर से निकलता था, जिसने राष्ट्रीय स्तर पर बिजोलिया किसान आंदोलन को प्रसिद्ध किया। ठीक है, उसके बाद देखिए सबसे पहले जो है साधु सीताराम फतेहकरण ये शामिल हुए, फिर विजय सिंह पथिक आए, अब माणिक्यलाल वर्मा और जमनालाल बजाज ये भी यहाँ पर जुड़ते हैं इस आंदोलन से। तो धीरे धीरे करके राष्ट्रीय स्तर पर ये फैलता जा रहा था, लोग जुड़ते जा रहे थे। तो अब जो किसान थे वो अपने हक की डिमांड करने लगे थे। 1919 में बिंदुलाल भट्टाचार्य आयोग ने क्या किया, करों को कम करने की सिफारिश की, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की। गांधी जी ने भी यहाँ पर समर्थन किया। गांधी जी को जब पता लगा बिजोलिया किसान आंदोलन में कि क्या हो रहा है, तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले विजय सिंह पथिक को बंबई बुलाया। ठीक है, और पथिक ने बिजोलिया के किसानों पर किए गए अत्याचारों का विवरण जो है वो गांधी जी के सामने प्रस्तुत किया, जिसे गांधी जी बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने क्या किया कि अपना एक निजी सचिव महादेव भाई, इसको ऊपर माल के किसानों की स्थिति की जाँच करने के लिए बिजोलिया भेज दिया। ठीक है, अगस्त 1920 ईस्वी में भारत में गांधी जी के नेतृत्व में वही असहयोग आंदोलन जो है वह प्रारंभ हो गया, जो 1921 ईस्वी तक जो है भयंकर रूप ले चुका था। तो वहाँ भारत में भी इसी तरीके की स्थिति हो रही थी। भारत में हर जो किसान है वह भी जागरूक हो रहा था, समाचारों से है हर किसान को पता लग रहा था कि वहाँ पर किसानों ने आंदोलन स्टार्ट कर दिया है, हमें एकजुट होकर कार्य करना होगा। 1922 में ए जी जी हॉलैंड के नेतृत्व में आयोग अधिकांश कर समाप्त कर दिया जाता है, लेकिन यह भी लागू नहीं हो सका। और 1927 में विजय सिंह पथिक जो है इस आंदोलन से अलग हो जाते हैं। ये लाइन एग्जाम में पूछी जा चुकी है कि विजय सिंह पथिक जो है बिजोलिया किसान आंदोलन से कब जुड़े और कब अलग हुए। ठीक है, तो 1927 में विजय सिंह पथिक जो है आंदोलन से अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पर दूसरा चरण जो है वह समाप्त हो जाता है, लेकिन यहाँ पर स्थिति जो है अभी भी वही थी। अब देखिए तीसरा चरण, 1927 में पथिक के अलग होते ही माणिक्यलाल वर्मा ने नेतृत्व संभाला। तीसरे चरण में माणिक्यलाल वर्मा आ गए, दूसरे चरण में कौन थे? विजय सिंह पथिक। कुछ समय बाद जो है जमनालाल बजाज जो है वो भी इनके साथ हो लिए। 1941 में मेवाड़ के पीएम टी विजय राघवाचार्य व दीवान मोहन सिंह मेहता बिजोलिया आते हैं और किसानों की मांगे मान ली जाती हैं। ठीक है 1941 में किसानों की मांग जो है वो मान ली जाती है। माणिक्य लाल वर्मा जी द्वारा पंछीड़ा गीत जो है वह गाया जाता है। ये याद रखिएगा कि पंछीड़ा गीत जो है वह किसके द्वारा गाया जाता है। ऑप्शन में विजय सिंह पथिक होगा, साधु सीताराम होगा, माणिक्य लाल वर्मा होगा। तो आंसर क्या रखना है आपको? माणिक्य लाल वर्मा। ठीक है, और ये आंदोलन जो है समाप्त हो जाता है। अधिकतर कर थे, रियायतें जो थी वो थोड़ी सी उन्हें रियायत दी जाती है। तो देखिए यहाँ पर ये जो आंदोलन है वह सफल हो जाता है और 44 साल तक चलने वाला यह अहिंसक आंदोलन रहा। ठीक है, तो इस तरीके से बिजोलिया किसान आंदोलन जो है किस तरीके से स्टार्ट हुआ, क्या कारण रहे, वो सब हमने जान लिया। कौन-कौन इस आंदोलन से जुड़े थे ये भी हमें पता चल गया। और सबसे लंबा चलने वाला ये आंदोलन रहा है। इसे आप बार-बार पढ़िएगा, एकदम स्टोरी की तरह पढ़ना है जिससे कि ये आपको याद हो जाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट, वही किसान आंदोलन पढ़ेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आपको इसको रिवाइज करना है। Thank you.